नमस्कार मैं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं RPS समाचार आए शुरुआत करते हैं आज की खास ख़बर से राजोरी में सेना पर आतंकी हमला कानपूर का जाबाज भी हुआ शहीद ग्रामिन बोले सबका चैहता था करन गाउं में मातम जमू कश्मीर के राजोरी थाना मंडी में गुरुबर को सेना के वाहनों पर हुए आतंकी हमले में बलिदान हुए पाँच जबानों में से एक चौबेपूर कानपूर का भी जाबाज लाल था आर्मी में जीडी सिपाही करन कुमार यादव भीम चौबेपूर थाना शेत्र के भावपूर गाउं निवासी था देरात अधिकारियों से जानकारी मिलने के बाद घरवालों में कोहरा मच गया जानकारी पर पूरे गाउं में मातम बना हुआ है भावपूर गाउं निवासी किसान बालक राम यादव का बेटा करन कुमार दो भाई वातीन बहनों में मजला था परिवार में बहन साधना वा अराधना की शादी हो चुकी है टोपा पीर शेत्र में तलाशी अभ्यान शुरू किया गया वहीं बहन सुमवती तथा चोटा भाई अरजुन आविवाहित है करन वर्स 2013 में सिना में भरती हुआ था इन दिनों उसकी तेनाती जम्मू कश्मीर के राज़ोरी शेत्र में थी सेहने जानकारी के अंसार सिना की आरार बटालियंद्वारा टोपा पीर शेत्र में आतंकी गतिविदियां होने के चलते तलाश पूशी भ्यान शुरू किया गया था। इधर सूचना मिलने के बाद घर में कहरा मचा हुआ था, मा सरसुती और पतनी वेसुत थी, वही गाउं में मातम का माहौल चाया हुआ था, पिता बालक राम ने बताए कि उन्हें बेटे की शहादत पर गर्व है, परिवार वक गाउं के लोग प्यार से उसे भीम भी कहा करते थे, करन बेहत मिलनसार और लोगों का चहेता था, हमले में बलिदान होकर उसने देश ही नहीं कानपुर और चवेपुर का भी नाम रोशन किया है, गाउं के लोगों ने बताए कि करन बेहत मिलनसार था और लोगों का चहेता था, वह जब गाउं आता था, तो लोगों के ब लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट सेक्षन में जबने